This is Jyoti Verma. Today I am going to start with important questions of creating an inclusive school. जैसा कि हमारा सब्जेक्ट है फोर्थ सेमेस्टर बीएड के अंदर Creating an Inclusive School, इसके कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम देखेंगे जिसके अंदर से आपके क्वेश्चंस आ सकते हैं आपके एग्जाम्स में, जो पूरे ही syllabus का एक निचोड़ है। टेन क्वेश्चंस मैं आपको बताऊंगी कौन-कौन से क्वेश्चंस हर यूनिट में से आ, आ सकते हैं आपके जो इम्पॉर्टेंट हैं। आप उतने क्वेश्चंस भी तैयार करके जाएंगे तो आप थ्री से फोर जो भी आंसर्स आपको अटैम्प्ट करने हैं वो आप बहुत ही ईजिली अटैम्प्ट कर सकते हैं। सिर्फ आपको टेन से ट्वेल्व क्वेश्चंस ही पढ़ने होंगे। तो जितने क्वेश्चंस इसके अंदर हैं उतने आप प्रैक्टिस करके जाइए, आपका जो पेपर है वो बहुत ही अच्छा होगा। और जैसा कि मैंने आपको हर videos में बताया है कि आपको पॉइंट टू पॉइंट सारे आंसर्स लिखने हैं। आप पॉइंट बनाइए, सब पॉइंट्स बनाइए, उसके बाद उसको तीन से चार लाइन, पाँच लाइन पैराग्राफ में आंसर कीजिए। तो आप जैसे जैसे हर पेज पर दो से तीन पॉइंट देंगे तो टीचर को अपने आप ही पता चल जाता है, जो आपके एग्जाम में चेक करते हैं पेपर, कि बच्चे को इसके बारे में डीप नॉलेज है। तो हम स्टार्ट करते हैं किस तरीके के क्वेश्चंस आने वाले हैं। जैसा कि आपका पेपर ही Inclusive Education के ऊपर है तो इसके अंदर सबसे पहले आपको पता होना चाहिए मीनिंग ऑफ Inclusive Education, यानी कि समावेशी शिक्षा क्या होती है। Meaning of inclusive education, historical development क्या है इसका, फिलोसॉफिकल क्या है और सोशल बेसिस क्या है। Inclusive Education को आपको हर तरीके से एक्सप्लेन करना है। Inclusive Education का मीनिंग लिखने के बाद आप हिस्टोरिकली उसको एक्सप्लेन करेंगे, फिलोसॉफिकली करेंगे और सोशली करेंगे। इन तीनों बेसिस पर किस तरीके से Inclusive Education का क्या महत्व है, क्या इंपॉर्टेंस है, ये सारी चीज़ें आप इसके अंदर लिखेंगे। नेक्स्ट हम देखेंगे इसके अंदर सेकंड क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन क्या है हमारा, education provision in laws on disability policies and international instruments like UNCRPD। तो इसके अंदर UNCRPD जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसके अंदर डिसेबिलिटीज़ जो भी हैं उनके लिए क्या-क्या लॉज बने हैं, क्या-क्या प्रोविजंस हैं, क्या-क्या पॉलिसीज़ हैं इंटरनेशनल लेवल पर, और कैसे-कैसे इंस्ट्रूमेंट्स हम इनके लिए यूज़ करते हैं। इसके अंदर आप जब टॉपिक पढ़ेंगे तो आपको सारे मेन पॉइंट्स पता चल जाएंगे कि कौन-कौन से मेन पॉइंट्स हमारे इस क्वेश्चन में बनते हैं। थर्ड क्वेश्चन हम देखेंगे इसके अंदर। थर्ड क्वेश्चन क्या है, school organisation and management, यानी कि जो स्कूल ऑर्गेनाइजेशन है, स्कूल का एक संगठन है, उसका मैनेजमेंट है वो किस तरीके का है और उसकी आइडियोलॉजीज़ क्या होती हैं और उसका इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा होना चाहिए। यानी कि स्कूल एक ऑर्गेनाइजेशन है, एक संस्था है, उसका मैनेजमेंट हम डिसेबिलिटीज़, जो डिसेबल बच्चे होते हैं, जो डिसेबल स्टूडेंट्स होते हैं, उनके लिए किस तरीके से हमारी आइडियोलॉजीज़ होती हैं और किस तरीके से हम अपने स्कूल का इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करेंगे कि उन बच्चों को चलने में या कहीं भी वॉक करने में खेलने में या फिर कहीं आने जाने में, क्लासरूम से ऊपर नीचे आने जाने में कहीं भी किसी भी तरीके की कोई दिक्कत ना आए। तो इसके लिए हमें इंफ्रास्ट्रक्चर अपना जो हमारे स्कूल की संरचना होती है उसको बहुत अच्छे तरीके से मेंटेन करके बनाना होता है। तो इसलिए आपको ये क्वेश्चन बहुत ही एक तरीके से इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हम देखेंगे फोर्थ क्वेश्चन। फोर्थ क्या है? Provisions of assistive devices. Assistive devices क्या होते हैं, इसके प्रोविजन, ये प्रोविजन में किस तरीके से इंक्लूडेड है, तो आप इसको ज़रूर पढ़ के जाएंगे। असिस्टिव डिवाइसेस के बारे में इक्विपमेंट जो होते हैं, जो भी सारे यूज़ किए जाते हैं, इंस्ट्रूमेंट्स वगैरह, टेक्नोलॉजीज़ किस तरीके की होती हैं, किस तरीके से ये सारी टेक्नोलॉजीज डिवाइसेस सपोर्ट करते हैं डिफरेंट टाइप्स ऑफ डिसेबिलिटीज़ को, यानी कि अलग अलग तरीके की जो डिसेबिलिटीज़ होती हैं बच्चों में उनको किस तरीके से ये सपोर्ट करती है, किस तरीके की टेक्नोलॉजीज़ का हम आज के टाइम पर, मॉडर्न टाइम पर यूज़ कर रहे हैं। फिफ्थ क्वेश्चन है हमारा इसके अंदर स्पेशल Education टीचर, यानी कि स्पेशल Education का जो टीचर होता है उसका क्या रोल होता है, क्या फंक्शंस होते हैं, क्या इंपॉर्टेंस होती है एक स्कूल के अंदर। जैसे कि आज के टाइम पर हर स्कूल में एक स्पेशल एजुकेटर होना चाहिए जो कंपलसरी है। तो स्पेशल Education टीचर जो है उसका क्या रोल है, क्या फंक्शन है, क्या इंपॉर्टेंस है स्कूल के अंदर बच्चों के लिए, ये आपको ज़रूर पता होना चाहिए। ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हम देखेंगे सिक्स क्वेश्चन हमारा इसके अंदर। सिक्स क्वेश्चन क्या है? Adaptation and accommodation according to various disabilities. तो वेरियस डिसेबिलिटीज़ के अंदर एकोमोडेशन और अडेप्टेशन क्या है ये आपको पता होना चाहिए और आप इसको डीपली पढ़कर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा इसके अंदर सेवेंथ, मेकिंग लर्निंग मीनिंगफुल, यानी कि जो लर्निंग है बच्चों की उसको और ज़्यादा मीनिंगफुल बनाना, responding to special needs by developing strategies, मतलब किस किस तरीके की आप स्ट्रेटजीज यूज़ करते हैं बच्चों की लर्निंग को और ज़्यादा मीनिंगफुल बनाने के लिए, और बच्चों का जो रिस्पॉन्स है या स्पेशल नीड्स हैं उनके लिए आप किस किस तरीके की किस किस तरीके की डिसेबल स्टूडेंट्स के लिए स्ट्रेटजीज़ का यूज़ करते हैं, ये सारी आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट हम देखेंगे एट्थ क्वेश्चन। एट्थ क्वेश्चन हमारा क्या है? सीसीई, यानी कि कंटिन्यूअस कॉम्प्रहेंसिव इवेल्युएशन जो है ये आ, क्या है और इसकी क्या इम्प्लीकेशंस है, क्या इम्पोर्टेंस है और किस तरीके से ये फैसिलिटेट करता है इंक्लूजन को, यानी कि Inclusive Education में किस तरीके से ये बच्चों की मार्किंग को सपोर्ट करता है, फैसिलिटेट करता है, ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। नाइन्थ क्वेश्चन है हमारा इसके अंदर लर्निंग स्ट्रेटजीज इन क्लासरूम, यानी कि जो लर्निंग स्ट्रेटजीज हैं किस किस तरीके की स्ट्रेटजीज आप यूज़ करते हैं क्लासरूम के अंदर ताकि बच्चों की लर्निंग और ज़्यादा मीनिंगफुल हो। तो इसके अंदर कुछ सब टॉपिक्स हैं जो आपको पता होने चाहिए, जैसे कि पीयर ट्यूटरिंग, आपस में एक साथ मिलकर जो पीयर ग्रुप्स होते हैं वो आपस में ट्यूटरिंग के थ्रू पढ़ते हैं। सोशल लर्निंग यानी कि समाज के द्वारा आप किस तरीके से सोशल लर्निंग करते हैं, बडी सिस्टम और reflective teaching, multi sensory teaching, ये सारी टीचिंग्स आपको पता होनी चाहिए। ये जितनी भी टीचिंग्स हैं, जितने भी बडी सिस्टम वगैरह हैं और लर्निंग्स हैं, ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। इनमें से कोई भी सब टॉपिक आपका आ सकता है।
टेंथ क्वेश्चन हम देखेंगे इसके अंदर, जो लास्ट क्वेश्चन है, जिस जिसमें आपको पता होना चाहिए कि जो ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट होते हैं, काउंसलर्स होते हैं, फिजियोथेरेपिस्ट होते हैं, स्पीच थेरेपिस्ट होते हैं, इन सब की क्या इंपॉर्टेंस है एक विद्यालय के अंदर, एक स्कूल के अंदर, और किस तरीके से बच्चे को फैसिलिटेट करते हैं, किस तरीके से उनकी काउंसलिंग करते हैं, किस तरीके से थेरेपिस्ट उनको एक तरीके से ट्रीट करते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। आप पॉइंट टू पॉइंट आंसर करेंगे तो आपका आंसर बहुत अच्छा प्रिपेयर होगा, बहुत अच्छे से आप लिखेंगे उसको। आई होप फ्रेंड्स आपको ये वीडियो बहुत अच्छी तरीके से समझ में आया होगा और सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आप अगर पढ़ के जाएंगे तो आपको तीन क्वेश्चंस जो आपको अटैम्प्ट करने हैं वो बहुत ही अच्छे तरीके से आप अटैम्प्ट करेंगे। So friends, thank you so much for watching this video. Subscribe my channel, share this video with your friends also, like and comment on this. Thank you.